सालों से दिल्ली की स्टेट गवर्मेंट और सेंट्रल गवर्मेंट की बीच में युद नहीं, महायुद चल रहा था कि आखिर दिल्ली की जो आड्मिर्स्टेटर सर्विसेज है जिसे अपॉइंट्मेंट, ट्रांसर, etc. या आखिर किसके हाथ में रहेगी आम आदमी पार्टी मतलब स्टेट गवर्मेंट के पास या फिर लेफ्टिनेंट गवर्मेंट जिसे सेंटरल गवर्मेंट अपॉइंट करती है उसके पास जिस पर सुप्रींग कोट ने आज फैसला सुनाते भी ये कहा है कि दिल्ली की सारी सर्विसेज की पावर स्टेट गवर्मेंट के हाथ में रहेगी एकसेट ये तीन चीज़े पब्लिक ओर्डर, कुलिस और लांड रिलेटेड मांडर्स सुप्रींग कोट ने ये भी कहा है कि लेटेनेंट गवर्मेंटर दिल्ली स्टेट गवर्मेंट की ओर्डर से बाउंड रहेंगे इस जज़मेंट पे आपका क्या कहना है बताना जरा